holi का त्यौहार आ रहा है और मालपुए के बिना तो holi का त्यौहार एकदम अधूरा है। घर की सिंपल चीज़ों से बनने वाली ये mithai आप बहुत ही फटाफट से बना के तैयार कर सकते हैं। इस मालपुए को हम बनाएंगे आटे और सूजी से। स्वागत है आपका Swadya Rasoi में। तो चलिए ये holispecial mithai बनाते हैं। सबसे पहले मैं एक बोल में गेहूं का आटा डाल रही हूँ। ये एक cup गेहूं का आटा है। इसमें हम सूजी मिलाएंगे, एक चौथाई cup सूजी। सूजी इसे बहुत अच्छा सा टेक्सचर देती है। अब इसमें हम दरदरी पिसी हुई सौंफ डालेंगे आधी चम्मच। इसी के साथ हम थोड़ा सा इलायची पाउडर भी ऐड कर देंगे। सभी सूखी चीज़ों को अब अच्छी तरह से मिला लेते हैं। सभी ingredients की लिस्ट मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी हुई है, आप वहां जाके भी चेक कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे मिला रही हूँ मलाई। तो ये है Fresh malai. घर की जो मलाई होती है वही मैंने यहाँ पे ली है और उसे थोड़ा सा फेंट लिया है। दो से तीन बड़े चम्मच मलाई यहाँ पे आप ऐड कर दें, तो ये आपकी चॉइस है, आप थोड़ी ज़्यादा भी मिला सकते हैं। मैंने यहाँ पे तीन टेबलस्पून मलाई डाली है। अब एक गिलास गर्म दूध लिया है यहाँ पे मैंने, वो थोड़ा-थोड़ा ऐड करेंगे और बैटर तैयार करेंगे। एक बार में पूरा ग्लास ना डालें, अभी मैं आधा ग्लास ऐड कर रही हूँ, फिर बैटर को स्मूथ करके उसके बाद हम आधा ग्लास और मिलाएंगे। तो मैं यहाँ पे मिक्स करके इसको देख रही हूँ। यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि दूध बहुत ज़्यादा गर्म ना हो और उसे आप एक साथ ऐड ना करें। ऐसा करने से इसमें लम्प्स नहीं पड़ेंगे और बैटर एकदम स्मूथ बनेगा। अब बाकी का दूध भी मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है और हैंड ब्लेंडर से इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे ताकि इसमें कोई भी गांठें ना हों। बिल्कुल बढ़िया सा स्मूथ बैटर हमारा बन गया है। बैटर की कंसिस्टेंसी को चेक कर लें, हमें ये बैटर थोड़ा फ्लोई चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से। अगर आपको लगे बैटर गाढ़ा है तो अब आप दूध ना मिला के इसमें थोड़ा पानी ऐड करके इसको पतला कर सकते हैं। अब इसे हम रेस्ट दे देंगे यहाँ पे करीब पंद्रह मिनट के लिए। तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए एक बर्तन में डालेंगे एक cup चीनी और इसमें हम ऐड करेंगे एक cup पानी। malpua बनाने के लिए जो चाशनी तैयार होती है उसमें हमें चाहिए एकदम पतली चाशनी। यहाँ पे चाशनी को हम बहुत गाढ़ा नहीं करेंगे। लगातार चलाते हुए इसे धीमी आंच पे पकने दें। चाशनी को पकने में करीब चार से पाँच मिनट लगते हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये धीरे-धीरे गाढ़ी होने लग गई है। हम चेक कर लेंगे कि ये स्टिकी है कि नहीं। ये देखिए इस तरह से। जैसे ही आपको लगे ये इस तरह स्टिकी होने लग गई है तब आप गैस का फ्लेम बंद कर दें। दूसरी तरफ एक पैन में मैंने पहले ही तेल को अच्छी तरह गर्म कर लिया था। एक कलची बैटर को इस तरह से उसमें पोर करें। ये देखिए एकदम बढ़िया फ्लोई हमारा बैटर बना है। धीमी आंच पे इसको अपने आप सिकने देंगे। malpua ऊपर आ जाता है फूल के। थोड़ा सा गर्म तेल इस पे डाल दें ताकि इसका शेप ना खराब हो। अब हम दूसरा भी डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे फिर से बैटर डाल रही हूँ। अगर आप एक ही कलछी से बिल्कुल बराबर मात्रा में डालेंगे तो सारे मालपुए एक ही साइज़ के बनेंगे। अब यहाँ पे गरम Oil ऊपर डालते जाएं और ये फूलता जाता है। देखिए इस तरह से।
मालपुए को सब तरफ से बराबर का सेकने के लिए ऑयल को भी इस तरह घुमाते जाएं ताकि सब तरफ से वो बराबर का सिके। अब टर्न कर लेते हैं, दूसरी साइड से भी इसे सेकना है। मालपुए को तलने के लिए आप देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे ऑयल यूज़ किया है। अब यहाँ पे आपको धीमी धीमी आंच पे इसको सेकना है ताकि ये सब तरफ से एकदम बढ़िया गोल्डन से सिक जाएं। ऑयल को टर्न करते जा रही हूँ मैं ताकि ऑयल का टेम्परेचर मेंटेन रहे। ये देखिए इतना बढ़िया सा ये सिक गया है, दोनों तरफ से टर्न करके मैंने सेका है इसको। अब चेक कर लेते हैं, एकदम सुनहरा सा malpua हमारा बनके तैयार हो गया है। तो आप देख सकते हैं कि कॉर्नर से ये थोड़ा सा क्रिस्प रहता है और बीच में एकदम सॉफ्ट। तो जब हम इसे चाशनी में डालेंगे तो इतना बढ़िया ये मुलायम हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जैसे ही आप malpua गरम तेल में से निकालें उसको तुरंत आप चाशनी में डाल दें। चाशनी अभी भी हमारी गर्म है तो उसमें फटाफट से इसको डाल देते हैं। चाशनी में डालने के बाद आप इसको ज़्यादा देर ना छोड़ें, बस इसे एक मिनट के लिए सोक करें दोनों तरफ से टर्न करते हुए। दूसरी तरफ से भी मैंने इस तरह टर्न कर दिया है। एक मिनट तक मैंने इसको बस चाशनी में रखा। अब हम इसे निकाल लेते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक इसको चाशनी में छोड़ देंगे तो malpua एकदम सॉफ्ट हो जाएगा और टूट जाएगा। तो ये हो गए तैयार हमारे टेस्टी आटे और सूजी के मालपुए। इतनी फटाफट से बनने वाली mithai है ये फ्रेंड्स कि एक बार आपने ये बना ली तो आपका बार बार बनाने का मन करेगा। कभी भी आपका मीठा खाने का मन हो, फटाफट से सूजी आटे का घोल तैयार करें, उसे थोड़ा सा रेस्ट दें और चाशनी में डाल के इसको सर्व करें। तो ये तैयार हो गए हमारे टेस्टी मालपुए। ऊपर से रबड़ी डाल के भी मालपुए को सर्व किया जाता है, लेकिन हम इसे ज़्यादा हैवी नहीं बना रहे हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो सर्व करते समय थोड़ी सी चाशनी ऊपर से और ऐड कर दें और कुछ ड्राई फ्रूट्स मैंने कट करके रखे हुए हैं वो भी यहाँ पे मैं ऊपर से डालने वाली हूँ। तो इस पर पिस्ता, बादाम, काजू जो भी आपको पसंद हो डालें। मैंने यहाँ पे पिस्ते कट करके रखे हुए हैं। केसर भी आप ऐड कर सकते हैं क्योंकि केसर मैंने चाशनी में ऐड नहीं किया था। मैं यहाँ पे केसर के धागे ऊपर से सजा रही हूँ और ये हमारी त्यौहार की स्पेशल mithai तैयार हो गई है। होली दिवाली पर mithai तो ज़रूर बनती है, तो गुलाब जामुन शक्कर पारे तो हम बनाते रहते हैं। इस बार आप ये मालपुए ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और Share करें, चैनल को Subscribe करके रखें और बेल आइकन को ज़रूर हिट करें। ऐसी ही क्विक और टेस्टी रेसिपीज़ हम आपके लिए लाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक देखते रहें Swadya Rasoi, जहाँ है स्वाद भी और सेहत भी।